अब देखिए स्पार्क प्लग का गैप चेक करना है तो एक रुपए का कॉइन लिया और इसे यहाँ पे इस तरह से डाल दिए। इसी तरह से जो फिलर गेज है उससे भी हम लोग स्पार्क प्लग का गैप चेक कर सकते हैं। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, पिछले कई वीडियोस में मैंने आपको स्पार्क प्लग के इंपॉर्टेंस के बारे में बताया है और ये आपको भी पता है कि engine को स्टार्ट करने के लिए और engine को स्टार्ट रहने के लिए स्पार्क प्लग से स्पार्क यानी कि चिंगारी का निकलना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। और अकॉर्डिंग टू engine आरपीएम एक मिनट में इस स्पार्क प्लग से 600 से लेकर 5000 बार स्पार्क यानी कि चिंगारी निकलता है। ये इतना ज़्यादा पावरफुल और यूजफुल होता है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको इस स्पार्क प्लग के स्पार्क गैप के बारे में बताने वाला हूं। आगे इस वीडियो आपको जानने को मिलेगा spark plug gap क्या होता है, गैप कम या गैप ज़्यादा होने से क्या-क्या नुकसान होता है, इसके अलावा गैप कितना होना चाहिए और spark plug gap को कैसे चेक करते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि spark plug gap होता क्या है। अब फ्रेंड्स आप स्पार्क प्लग में देखिए, यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है, ये जो ऊपर में आपको टिप दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये वाला जो टिप है ये है ground electrode, ठीक है, और नीचे में आपको ये वाला जो पोर्शन दिखाई दे रहा है, ये वाला जो पोर्शन है ये है centre electrode, इस पोर्शन को कहते हैं। और इनके बीच में ये जो आपको गैप दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये जो गैप है इनके बीच में, इसे ही हम लोग कहते हैं स्पार्क प्लग का गैप, इसे कहते हैं। और ये जो स्पार्क प्लग का गैप है उसका सही होना जरूरी है, तभी सही वोल्टेज पे यहाँ से जो स्पार्क है, जो चिंगारी है, वो निकल पाता है। अब फ्रेंड्स कई बार ये होता है कि जब हम लोग बार बार स्पार्क प्लग को निकाल के स्पार्क प्लग को साफ करते रहते हैं, दूसरे और भी कई कारणों से जो स्पार्क प्लग का गैप है या तो वो बहुत ही कम हो जाता है या बहुत ही ज़्यादा हो जाता है, वाइड हो जाता है। अब जब स्पार्क प्लग का जो गैप है, जो इलेक्ट्रोड गैप है, वो बहुत ही कम हो जाता है तो उस टाइम पर नुकसान ये होता है कि स्पार्क प्लग से स्पार्क यानी चिंगारी निकलने के बावजूद इस बात की पॉसिबिलिटी होती है कि जो हवा और पेट्रोल का जो मिश्रण है, जो एयर फ्यूल मिक्सचर है, वो इग्नाइट नहीं होता है, engine power प्रोड्यूस नहीं कर पाता है। और कई बार ये जो इलेक्ट्रोड गैप है वो ज़्यादा हो जाता है, कई अलग-अलग कारणों से ये होता है। तो ज़्यादा होने पे नुकसान ये होता है कि जो स्पार्क है वो वीक हो जाता है, वो कमज़ोर हो जाता है, वो एयर फ्यूल के मिक्सचर को इग्नाइट नहीं कर पाता है, जिससे engine के सिलेंडर के अंदर में मिसफायर का शिकायत देखने को मिलता है। इसलिए स्पार्क प्लग का गैप हमेशा सही होना जरूरी होता है। अब स्पार्क प्लग का गैप कितना होना चाहिए और इसे कैसे चेक करते हैं, ये जानने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रहे हो या कर चुके हो और एक अच्छी कंपनी में एक अच्छे प्रोफाइल पे एक बेहतर जॉब चाहते हो या जॉब नहीं मिलने से परेशान हो, तो आपको ये पता होना चाहिए कि मेक इन इंडिया की वजह से इस टाइम पे automobile sector, electric vehicle, mechanical sector, इन सब में बहुत ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज है। लेकिन कंपनीज को एक बेहतर डिग्री वाले इंजीनियर का रिक्वायरमेंट नहीं होता। कंपनी को चाहिए होता है कि कैंडिडेट में एक सर्टेन रिलेवेंट इंडस्ट्रियल स्किल हो, और यहीं पे बहुत सारे बच्चे पीछे रह जाते हैं। अब मैकेनिकल इंजीनियर्स की इसी कमी को दूर करने के लिए Unacademy मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए कोर्स लेकर आया है, जो कि है Unacademy mechanical engineering. Unacademy के 7 लाख से भी ज़्यादा प्रीमियम सब्सक्राइबर्स है, हर महीने यहाँ पे 1 मिलियन से भी ज़्यादा टेस्ट टेकर्स है और इनकी जो यूजर ऐप रेटिंग है वो है 4.4। और इस कोर्स की खास बात यह है कि इसे उन इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट्स ने बनाया जिन्हें खुद भी 15 से लेकर 20 साल तक का एक्सपीरियंस है। इस कोर्स में आपको मिलेगा प्लस आवर्स का Next-Gen कंटेंट, जहां पे आपको F E A, C F D, E V और भी बहुत सारी जानकारियां सीखने को मिलेगी। इनके अलावा solid works, N X CAD, ANSYS जैसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर भी आपको यहाँ पे सीखने को मिलेंगे। यहाँ पे लाइव प्रोजेक्ट्स की फैसिलिटी को भी दिया गया है, जो कि आपका जो इंडस्ट्रियल स्किल सेट है उसे बहुत हद तक इंप्रूव करेगा। इस कोर्स में वीकली डॉट सॉल्विंग क्लासेस होंगे, जहां पे आप अपने डॉट्स को सॉल्व कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, बहुत सारे जो बच्चे होते हैं वो इंटरव्यू फेस करने से डरते हैं, उन्हें लगता है कि इंटरव्यू में किस तरह के क्वेश्चन को पूछा जाएगा। बहुत सारे बच्चे इसलिए डरते हैं क्योंकि इंटरव्यूज में इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस कोर्स में इंटरव्यू प्रेप मॉड्यूल को भी शामिल किया गया है और यहाँ पे साथ ही साथ आपको हर एक मॉड्यूल का सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। अब फ्रेंड्स, इस कोर्स के फीस की बात कर ले तो इसका जो प्राइस है वो है पचास हजार रुपए। अच्छा मौका है, अभी आप इस कोर्स में जरूर से एनरोल कर ले। साथ ही अगर आप मेरे कोड DANISH001 को यूज करते हो तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा। साथ ही फ्रेंड्स, आप Unacademy मेक 2.0 में जरूर से पार्टिसिपेट कर ले और इस क्विज के एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन के जरिए आप अपना जो स्किल सेट है उसे जरूर से टेस्ट करें। साथ ही यहाँ पे स्कॉलरशिप और बहुत सारे प्राइजेस जैसे कि मैकबुक, iPhone, एयरपॉड जीतने का ही मौका है। ये कंपटीशन होने वाला है 20 मार्च दोपहर के 2 बजे। सभी Mechanical, Electrical, Electronics Students यहाँ पे जरूर से एनरोल कर ले। फ्रेंड्स, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको इस वीडियो के ही डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगा कि आइडियली जो स्पार्क प्लग का गैप है वो डिपेंड करता है कि स्पार्क प्लग किस साइज का है, किस शेप का है और कौन सा स्पार्क प्लग यूज किया है। फिर भी आइडियली जो रेंज होता है वो होता है 0.8 मिलीमीटर से लेकर 1.8 मिलीमीटर तक। अब इसे कैसे चेक करना चाहिए, आइए मैं आपको वो भी शो कर देता हूँ। अब फ्रेंड, स्पार्क प्लग का गैप कैसे मेजर करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो कॉइन रखा हुआ है, 1 का, 5 का, 10 का और यहाँ पे फिलर गेज रखा हुआ है। मैंने कॉइन इसलिए रखा है क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं और वैसे ही बहुत से लोग रिकमेंड करते हैं कि भाई 1 रुपए का कॉइन लो, इसे ये जो स्पार्क प्लग का गैप आप देख रहे हो इसके बीच में इस तरह से डाल दो, अगर, अ, अच्छे से चला गया, ये जो कॉइन इसके अंदर में चला गया यानी गैप सही है, क्योंकि इसका जो कॉइन का विड्थ होता है, ठीक है, ये जो हमारा थिकनेस इसका ये है 1.45 मिलीमीटर और इसी तरह से हर एक कॉइन का अलग अलग होता है। तो फ्रेंड्स, कॉइन से स्पार्क प्लग का गैप को मेजर करना बिल्कुल गलत है, ये कहीं से भी सही नहीं है, क्योंकि एक तो इनका अपना अलग थिकनेस होता है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर एक कंपनी जो उन-, उनका जो भी स्पार्क प्लग हो, जिस साइज का हो, जिस शेप का हो और जिस डिज़ाइन का हो, जिस स्पेसिफिकेशन का हो, उसके अकॉर्डिंग जो कंपनी है वो स्पार्क प्लग का जो गैप है वो रिकमेंड करती है कि कितना स्पार्क ये इमिट करेगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे स्पार्क प्लग का गैप होना चाहिए। और मैंने आपको पहले ही बताया कि 0.8 मिलीमीटर से लेकर 1.8 मिलीमीटर तक ये होता है। तो अगर आप कॉइन से इस तरह से चेक कर रहे हो तो आप गलती कर रहे हो, ये सही तरीका बिल्कुल नहीं है। सही तरीका है कि आप स्पार्क प्लग का जो गैप है उसे चेक करने के लिए जो फिलर गेज है उसका यूज़ कर सकते हो, जो गैप गेज है उसका भी यूज़ कर सकते हो। ये टेक्निकली यूज़ किया जाता है और ये ज़्यादा सही भी है।
मैं आपको फिलर गेज से ही चेक करके बताने वाला हूँ। अब देखिए फिलर गेज में देखिए क्या होता है कि आप देखोगे कि इस तरह से पत्तियाँ होती है, ठीक है, इस तरह से स्ट्रैप्स होते हैं, अलग अलग स्ट्रैप्स होते हैं और सबका अपना अलग अलग थिकनेस होता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख लो पॉइंट नाइन फाइव मिलीमीटर, ये और ज़्यादा पतला आप देख सकते हो, ये है पॉइंट जीरो थ्री मिलीमीटर। इसी तरह से आपको बहुत सारे यहाँ पे स्ट्रैप दिखाई देंगे। तो पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि जिस स्पार्क प्लग का आप चेक कर रहे हो इसका कंपनी के कितना रिकमेंड किया है, कितना इसका स्पार्क प्लग का गैप होना चाहिए। और ये आपको मालूम चलेगा कि जो आपके गाड़ी के साथ आपको ऑनर्स मैनुअल मिलता है वहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ होता है कि कौन सा स्पार्क प्लग आपको यूज़ करना है और उसका गैप कितना होना चाहिए। अब फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने 0.80 मिलीमीटर का आप देख सकते हो यहाँ पे एक स्ट्रैप एक पत्ती ले लिया और इससे ही मैं चेक करने वाला हूँ क्योंकि कंपनीज रिकमेंड करती है कि कम से कम 0.80 तो होना ही चाहिए। अब देखो सिंपली करना क्या, कुछ भी नहीं, यहाँ पे इस तरह से मैंने सब कर लिया और यहाँ पे मैं इसे जस्ट इसके अंदर में यहाँ पे डालूंगा। अब यहाँ पे देखने वाली बात है कि ये इसके अंदर में जा तो रहा है, ठीक है, आप देख सकते हो जा तो रहा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा फ्रीली ये चला जा रहा है। इसका मतलब ये जो स्पार्क प्लग का गैप है इस स्पार्क प्लग का ये ज़्यादा है, ये बड़ा हुआ है, क्योंकि ये देखो आप कितना आसानी से ये इसके अंदर में चला जा रहा है, जो कि सही नहीं है। तो यहाँ पे एडजस्ट करना होगा और इसे थोड़ा कम करना होगा। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने जौन सा भी स्ट्रैप लिया है जिससे भी आप चेक कर रहे हो zero point eight, zero point nine millimetre या वन पॉइंट जीरो मिलीमीटर जो से भी यूज़ कर रहे हो, तो अगर वो बहुत ज़्यादा टाइट होगा वो अंदर नहीं जाएगा, यानी कि स्पार्क प्लग का जो गैप है वो ज़्यादा टाइट है, उसे यहाँ पे फ्री करना होगा, उसे बढ़ाना होगा। तो इस तरह से हम लोग इस तरह का फिलर गेज है इसको यूज़ करके स्पार्क प्लग का गैप को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो यहाँ पे समझना होगा कि ये जो हमारे इलेक्ट्रोड्स वगैरह है ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होते हैं, ये बहुत जल्दी डैमेज भी हो जाते हैं, तो इन्हें सेट करना होता है, गैप को कम या ज़्यादा करना होता है तो बहुत ध्यान से करना होता है। एक्सपर्ट्स जो है वो आसानी से कर पाते हैं। तो अगर ये डैमेज हो गया या सही तरीके से ये जो स्पार्क प्लग का गैप है वो सेट नहीं हो पा रहा है, तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि स्पार्क प्लग गैप वाला प्रॉब्लम अगर आपकी गाड़ी के स्पार्क प्लग में है तो आपको स्पार्क प्लग को चेंज कर देना चाहिए। बहुत ही महंगा नहीं होता, लेकिन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और इंपॉर्टेंट ये पार्ट होता है। वैसे ये फिलर गेज चाहो तो आप ऑर्डर भी कर सकते हो, इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको स्पार्क प्लग गैप के बारे में अच्छी जानकारी मिल गई और आप इसके इंपॉर्टेंस को भी समझ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.